राधे राधे जी, आपका हमारे चैनल Ladli Kripa पर बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको गणेश चतुर्थी की कथा सुनाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती ने अपने मैल से एक बाल का उत्पन्न किया और उसे स्नान घर के बाहर रक्षा करने का आदेश दिया और कहा कि किसी को भी अंदर आने न दे, जिसके बाद उस बालक ने किसी को भी अंदर नहीं जाने दिया। अंत में वहां महादेव आए और उन्होंने भी अंदर जाने का प्रयास किया, लेकिन उस बालक ने उन्हें भी अंदर नहीं जाने दिया, जिससे क्रोधित होकर भगवान शिव ने उस बालक का गला काट दिया। जब माता पार्वती को यह पता चला तो वह अत्यंत क्रोधित हो गई और उन्होंने अपना शक्ति रूप धारण कर लिया और संसार में प्रलय लाने की प्रतिज्ञा की। जिसके बाद भगवान शिव ने माता पार्वती के क्रोध को शांत करने के लिए भगवान विष्णु को आदेश दिया कि उत्तर दिशा में जो भी माता अपने बच्चे की तरफ पीठ करके सो रही हो, उस बालक का सिर ले आए। भगवान विष्णु ने ऐसा ही किया। उन्होंने देखा कि एक हथिनी अपने बच्चे की ओर पीठ करके सो रही है। तब उन्होंने उस हथिनी के बालक का सिर काट लिया और भगवान शिव के पास ले आए। भगवान शिव ने उस हथिनी के बच्चे का सिर उस बालक के सिर से लगा दिया। इसके बाद माता पार्वती का क्रोध शांत हुआ और सभी देवताओं ने उस बालक को आशीर्वाद दिया। हम आशा करते हैं कि हमारी यह वीडियो आपके लिए मददगार होगी। तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में बनी घंटी को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको हमारी वीडियो में कोई कमी महसूस होती है तो कृपया कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।